Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ Market Jaisa khaman dhokla की रेसिपी बिना सिट्रिक एसिड के, और आपका ढोकला बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बिना ख़राब हुए आप एकदम स्पॉन्जी जालीदार ढोकला बना करके तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ढोकला कितना स्पॉन्जी बन करके तैयार हुआ है। तो आप भी इसी तरह से इस ढोकले को बना करके ज़रूर तैयार करें। I hope आपको ये रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ में। और अगर आपने अभी तक unique TADKA को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलती रहें। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। एकदम Perfect dhokla बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बड़ा सा बाउल ले लिया है। एक हम स्टेनर ले लेंगे और यहाँ पर वन एंड हाफ कप हमने लिया है बेसन। तो फ्रेंड्स, इसी मेज़रमेंट से आप बनाएंगे तो एकदम Perfect आपका ढोकला बन करके तैयार होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको स्टेन कर लेते हैं, जिससे कि ये हमारा जो बैटर है वो लम्स फ्री ना बने। तो फ्रेंड्स, इसमें यहाँ पर छोटी-छोटी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका ढोकला एकदम Perfect बनने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें जो भी लम्स थे हमने इनको निकाल दिया है। यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं दही। तो यहाँ पर हमने फ्रेश दही ले ली है। यहाँ पर हमने एक छोटे कप से दही का यूज़ किया है। तो अभी हमने यहाँ पर एक कप ही दही ऐड किया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पर हाफ कप दही हमने और लिया है। जितना हमने यहाँ पर बेसन लिया था उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने जो है वन एंड हाफ कप लिया है दही। तो दही को हमें यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इस तरह से हमें मिक्सचर को तैयार करना है। हमारा जो बैटर है एकदम Perfect बनेगा। तो फ्रेंड्स, ढोकला भी हमारा एकदम Perfect बनेगा। बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पर घंटों नहीं लगने वाले हैं। बहुत कम समय में ये ढोकला बन करके तैयार होता है और एकदम स्पॉन्जी बन करके तैयार होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कर्ड के साथ हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे शुगर पाउडर। तो यहाँ पर हमने दो स्पून लिया है शुगर पाउडर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम ऐड कर रहे हैं हाफ स्पून नमक, हाफ स्पून हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर से बहुत अच्छा कलर आएगा। ये एकदम ऑप्शनल है, आप इसको चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर दो बड़ा स्पून हमने यहाँ पर ऑयल या फिर आप जो भी घी वगैरह जो भी यूज़ करते हैं आप उसको ले सकते हैं। तो दो बड़ा स्पून हमने यहाँ पर घी ऐड किया है। इससे ये जो है हमारा ढोकला एकदम टेस्टी बनने वाला है बहुत ही। और यहाँ पर हमने सिट्रिक एसिड यूज़ नहीं किया है, आप देख सकते हैं। तो बस इसी तरह से हम ये ढोकला बना करके तैयार करेंगे। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर हमारा मिक्सचर थोड़ा थिक हो रहा है तो आप यहाँ पर थोड़ा कर्ड भी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर आप पानी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा दही का मिक्सचर हमने और ऐड किया है। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है और अच्छे से इसको बीट करना है। इस मिक्सचर को यहाँ पर हम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से बीट करेंगे।
और इसको क्लॉकवाइज बस इसी तरह से हमें घुमाना है और यहाँ पर एकदम स्मूथ टेक्सचर में हमें जो है तैयार करना है ये बैटर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी जो है स्मूथ हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है और यहाँ पर अब हम ऐड कर रहे हैं लेमन जूस। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने हाफ़ लेमन का जूस ले लिया है, उसको हमने यहाँ पर मिक्स कर लिया है। तो सिट्रिक एसिड की जगह पर हमने यहाँ पर लेमन का जूस ऐड किया है, जिससे हमारा जो ढोकला है वो काफ़ी ज़्यादा जालीदार और स्पॉन्जी बनने वाला है। तो यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम Perfect होना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए हमने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड किया है। हमें बैटर यहाँ पर थोड़ा सा थिक लग रहा था, तो बैटर हमारा एकदम Perfect कंसिस्टेंसी में होना चाहिए। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड किया है, तो आप देख सकते हैं इस तरह से बिल्कुल फ्रिक्वेंटली से गिरना चाहिए। जो मिक्सचर है हमारा, जो बैटर है एकदम फ्लुएंटली जो है नीचे गिरना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह का बैटर हमें तैयार करना है। तो इस मिक्सचर को हमें लगभग दस से बारह मिनट हो चुके हैं, लगभग पंद्रह मिनट तक आप इसको बीट कर लें तो बस इतना ही समय लगता है, बहुत ज़्यादा समय हमें नहीं लगता है। तो इस तरह का आप देख सकते हैं मिक्सचर हमें तैयार करना है, यानी बैटर हमें तैयार करना है। तो ये बैटर लगभग हमारा रेडी हो चुका है, तो इसको अब हम कवर करके रख देते हैं। इतने हम अपनी स्टीमर रेडी कर लेते हैं। स्टीमर के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है, एक गिलास हमने यहाँ पर पानी ऐड कर दिया है कि स्टैंड ऐड करेंगे और यहाँ पर इसको कवर करके बिल्कुल लो फ्लेम पे प्रीहीटेड होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमने एक मोल्ड ले लिया है इस तरह का, आप चाहे कोई प्लेट भी ले सकते हैं, उसको अच्छे से ग्रीस कर लें। उसके बाद ये मिक्सचर हमारा बिल्कुल तैयार है। मिक्सचर को हम यहाँ पर बीट करेंगे थोड़ा सा, तो दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से मिक्सचर को बीट कर लें, जिससे कि मिक्सचर जो है हमारा एकदम फ्लफी बने और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा जो ढोकला है बन करके तैयार हो। तो यहाँ पर मिक्सचर हमारा काफ़ी तैयार हो चुका है। मिक्सचर हमारा यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो इसको हमें फ्लफ़ी बनाने के लिए हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं इनो फ्रूट सॉल्ट। तो यहाँ पर जो है एक इनो का सैसे हमें यहाँ पर ऐड कर देना है बिल्कुल लास्ट में, जब हम बिल्कुल हम हमें जो है मोल्ड में इसको ऐड करना है और इसको हमें एकदम से मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा समय हमें नहीं लगाना है और फटाफट इसको मिक्स करें अच्छे से, जो है सारे में मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये कितना फ्लफ़ी हो चुका है और कितना ज़्यादा जालीदार ये ढोकला हमारा बन करके तैयार होने वाला है। तो यहाँ पर इस मिक्सचर को हमें इसी तरह से बीट करना है, बहुत जल्दी से इसको बीट करना है, जिससे कि इसका जो एयर है वो ना निकले इसमें से और हमारा ढोकला एकदम Perfect बने। तो फ्रेंड्स, ढोकले को हमें यहाँ पर बीट कर लिया है। बीट करने के बाद इस मिक्सचर को हम यहाँ पर ऐड करेंगे इस मोल्ड में। तो आप यहाँ पर मोल्ड की जगह पर कोई प्लेट थाली को भी ग्रीस करके यूज़ कर सकते हैं। तो सारे मिक्सचर को बस यहाँ पर ऐड कर लेंगे और अब यहाँ पर इसको अच्छे से हम टैप कर लेंगे जिससे कि इसमें एयर बबल्स ना बने और ये अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पर ये सेट हो चुका है। इसके बाद हमारी जो कढ़ाई है वो अच्छे से प्री हीटेड हो चुकी है। उसके बाद इस मोल्ड को हम इसमें रख देंगे और कवर कर देंगे और यहाँ पर हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको हमें यहाँ पर बेक करना है, यानी कि अच्छे से स्टीम करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है इसको रख देंगे और अच्छे से इसको हमें बेक करना है। स्टार्टिंग में गैस का फ्लेम हम यहाँ पर पाँच मिनट के लिए हाई रखें। उसके बाद यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको हमें यहाँ पर अच्छे से तैयार करना है। तो फ्रेंड्स ये तैयार हो रहा है हमारा ढोकला। इतने हम तैयार कर लेते हैं इसका पानी। पानी तैयार करने के लिए एक बड़ा बाउल हमने यहाँ पर घी या फिर आप कोई भी ईडेबल ऑयल ले सकते हैं, उसको गर्म कर लें अच्छे से। उसके बाद यहाँ पर हमने ली है हाफ स्पून राई। राई का हम तड़का लगा रहे हैं। पाँच छः हमने यहाँ पर हरी मिर्च ली है, इनको बीच में से कट कर लिया है और इसको हम अच्छे से जो है तड़का लगाएंगे। यहाँ पर यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमने इसको सॉटेड करने के बाद यहाँ पर हमने पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर हमने एक कप पानी ऐड कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे दो लेमन का जूस। दो लेमन का जूस हमने ऐड कर दिया है। इससे हमारा जो ढोकला है एकदम खट्टा मीठा तीखा बहुत ही टेस्टी बनता है। और यहाँ पर हमने ऐड की है फोर स्पून शुगर और यहाँ पर हाफ स्पून ऐड करेंगे हम काला नमक। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और हमारा ढोकला एकदम खट्टा मीठा तीखा बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो बस यहाँ पर हम इस शुगर को मेल्ट कर लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पर हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर इसको हमें कंटिन्यूसली स्टर करना है और यहाँ पर बस इसी तरह से इस मिक्सचर को हमें तैयार करना है। और ये ढोकला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। तीखा भी होता है, थोड़ा चटपटा, थोड़ा मीठा, थोड़ा खट्टा और खाने में बहुत ही स्पॉन्जी जालीदार ये ढोकला बन करके तैयार होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और इस पानी में भी अच्छे से बॉईल आ चुका है। तो दो तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद ये मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर अपना ढोकले को चेक कर लेते हैं और यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट लगभग हो चुके हैं। तो बस गैस हमने यहाँ पर ऑफ़ कर दी है। ऑफ़ करने के बाद यहाँ पर हम इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा ढोकला अच्छे से तैयार हुआ है या नहीं हुआ है। टूथपिक हमारी बिल्कुल क्लीन है, ढोकला हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। और बस यहाँ पर इसको हम इस तरह से फिंगर से चेक कर लेंगे और उसके बाद इसको हम आराम से बाहर निकाल लेंगे और इसको थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसको निकालें, नहीं तो ये थोड़ा सा खुल जाता है। तो फ्रेंड ठंडा होने के बाद ये बहुत ही स्मूथली हमारा ढोकला निकल करके तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से एजेस में हम यहाँ पर नाइफ़ से सेपरेट करेंगे।
और ये ढोकला हमारा इजीली अनमोल्ड हो जाएगा। तो बस इस तरह से पहले हमें नाइफ से अच्छे से इसको सेपरेट करना है। तो यहाँ पर एक प्लेट लें और इस मोल्ड को इस तरह से हम पलट दें और आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी ये ढोकला बन करके तैयार है। तो इसी तरह से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये ढोकला हमारा कितना ज़्यादा स्पॉन्जी बन करके तैयार हुआ है। तो ये बहुत ही टेस्टी हमारा ढोकला बन करके तैयार हो चुका है। आप चाहें तो इधर से देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी ये ढोकला बन करके तैयार हुआ है। तो बस इसको कट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम छोटे छोटे से पहले निशान लगा लेंगे, जिस भी शेप में हमें इसको कट करना है, छोटे बड़े पीसेस में। तो यहाँ पर इस तरह से हम इसको निशान लगा लेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम इसको कट करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ढोकला हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। तो आप कट करने के अंदाजे से ही लगा सकते हैं कि ढोकला हमारा कितना स्पॉन्जी ये बना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ढोकला बहुत ही ज़्यादा जालीदार और स्पॉन्जी बन करके तैयार हुआ है। तो यहाँ पर सारा ढोकला हमने कट कर लिया है पीसेस में छोटे-छोटे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना जालीदार और स्पॉन्जी ये ढोकला बन करके तैयार हुआ है। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही जूसी भी होता है और इसमें आप जूस जब भरेंगे तो ये काफ़ी अच्छे से जूस को एब्जॉर्ब करेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमने आ, पानी बनाया था ढोकले का खट्टा मीठा, उसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इस अच्छे से देख सकते हैं आप यहाँ पर कितने अच्छे से ये एब्जॉर्ब कर रहा है पानी को और इसमें पानी वाला ये ढोकला बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो आप देख सकते हैं ढोकला बहुत ही आसानी से इतना टेस्टी मार्केट जैसा एकदम जालीदार और इसका जो टेस्ट है ना ढोकले का फ्रेंड्स बहुत ही अमेजिंग है और बहुत ही टेस्टी ये ढोकला लगता है। मार्केट से भी अच्छा ये ढोकला लगता है खाने में। तो आप इसी तरह से घर पर ढोकला बनाइए और ये बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more recipes and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.